Hello friends, welcome to Pradeep Samele classes. तो इस क्लास में हम जानेंगे reasoning यानी mental ability के कुछ questions और इस क्लास में हम सीखेंगे how to find out missing characters यानी how to find out missing numbers. तो इन reasoning के questions को हम देखते हैं। तो question number वन ये रहा आपके सामने। तो देखिए इसमें क्या है, ये question मार्क दिया हुआ है और इन चार ऑप्शन में से कोई तो भी एक ऑप्शन सही है। तो अब हमें इसमें देखना होगा कि इसमें क्या pattern लग रहा है। तो सबसे पहले तो हम pattern देखते हैं कि यहाँ पे क्या pattern लग रहा है। तो देखिए टू थ्री फोर फाइव, अब यहाँ पे वापस फोर आ गया, फिर नाइन आ गया, तो ये कंटिन्यू वाला तो नहीं लग रहा। अब देखिए यहाँ पे और देखें हम तो हमें एक चीज समझ में आ रही है कि टू का स्क्वायर फोर होता है, इसके जस्ट सामने यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर है और यहाँ थ्री का स्क्वायर नाइन है, यानी ये वाला pattern यहाँ पे लग सकता है। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे अगर हम टू का स्क्वायर करते हैं सो that is कितना होता है फोर, करेक्ट, ये हमारा सही हो गया। इसके बाद में अगर हम थ्री का स्क्वायर करते हैं सो थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री ज़ा नाइन यानी that is nine, तो ये भी हमारा करेक्ट हो गया। अब हम यहाँ पे देखें फोर, सो ये फोर का स्क्वायर, तो फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन होता है, यानी सिक्सटीन हमारा इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ठीक है, तो 16 होना चाहिए। लेकिन एक बार हम और चेक कर लेते हैं कि आगे वाला क्या सही है इसी pattern पे। तो यहाँ पे देखते हैं 5 का स्क्वायर और that is कितना है 25, और यहाँ पे 5 का स्क्वायर भी 25 होता है, यानी ये भी करेक्ट है। इसका मतलब इसकी जगह question मार्क की जगह क्या आना चाहिए, 16 आना चाहिए। तो 16 जो है इसका राइट आंसर होगा और 16 इसके ऑप्शन बी में है, यानी option B is the right answer. चलिए बढ़ते हैं question number टू की तरफ। question number टू में देखिए अब pattern इसमें चेक करना है कौन से pattern पे है। तो अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे देखिए आपको परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स दिख रहे हैं ये पूरे, और यहाँ पे भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स दिख रहे हैं, ध्यान से देखें, और यहाँ पे भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स दिख रहे हैं। ठीक है, तो इसमें हम pattern क्या लगाएंगे, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि here the number in each circle are squares of consecutive numbers. देखिए लगातार है बिल्कुल, टू का, फिर थ्री का, फिर फोर का, फाइव का, सिक्स का, सेवन का, एट का, नाइन का, तो बिल्कुल आसान है, लेकिन समझाने के लिए मैं पूरा पूरा लिख देता हूं ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। यानी हमने पहले क्या किया, पहले हमने चेक किया कि टू का स्क्वायर फोर है, बिल्कुल है, चेक कर लिया हमने। फिर हमने चेक किया कि थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है, तो यहाँ पे नाइन लिखा हुआ है, यानी ये भी सही है हमारा। इसके बाद में हमने देखा फोर का स्क्वायर यानी that is sixteen, तो ये भी सही है। अब हम अगले वाले में बढ़ते हैं, तो इसके बाद में फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो ये सही है। और उसके बाद में सिक्स का स्क्वायर, जैसा कि आपको पता है सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है, तो यहाँ पे थर्टी सिक्स भी सही है। अब सेवन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर होता है forty nine, so that is forty nine, ये भी सही है। अब यहाँ पे देखते हैं, देखिए सिक्सटी फोर क्या है, एट का स्क्वायर होता है, तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, यानी कंटिन्यू चल रहा है कंसेक्यूटिव नंबर्स का स्क्वायर, तो ये 64 हो गया। अब 9 का स्क्वायर 81, तो 9 का स्क्वायर 81, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब साफ-साफ है कि अगला नेक्स्ट जो है कंसेक्यूटिव नंबर 9 के बाद क्या आता है, 10 आता है और 10 का स्क्वायर 100 होता है, यानी इस question मार्क की जगह हमें क्या लिखना होगा, 100 भरना होगा। तो इसमें क्या होगा, इसकी जगह पे कितना आ जाएगा हमारा 100 100 हो जाएगा और 100 किस ऑप्शन में है, ऑप्शन डी में है, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब देखिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question क्या है, ये कह रहा है कि प्रश्नवाचक चिन्ह हेतु सही विकल्प ज्ञात करें। तो ये हमें विकल्प ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे हमें ये देखना होगा कि ये किस pattern पे चल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखिए plus two plus two plus two होता जा रहा है। देखिए 16 plus two eighteen, eighteen plus two twenty, इसका मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्लस टू हो रहा है और 16 से स्टार्ट हो रहा है ये। तो हम यहाँ पे यानी going clockwise starting from 16 numbers are increasing by two, 16 से लेके टू टू प्लस हो रहे हैं नंबर्स। यहाँ पे देखिए प्लस टू हो रहा है, 16 प्लस टू एटीन और यहाँ पे 18 प्लस टू ट्वेंटी, ये भी करेक्ट है। तो 20 प्लस टू कितना होगा, 22 होगा और 22 प्लस टू 24 होगा और 24 प्लस टू यहाँ पे भी अगर हम 2 जोड़ें तो ये भी चेक कर रहे हैं हम 26 हो रहा है और 26 में अगर हम प्लस टू करें तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ये 28 हो जाना चाहिए। अब इसको आगे वाले को भी हम चेक कर लेते हैं कि 28 में अगर हम प्लस टू करें तो ये 30 हो रहा है, यानी हमारा ये करेक्ट गेस हमारा बिल्कुल करेक्ट रहा कि 16 में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 16 से प्लस टू प्लस टू करते जाइए तो ऑटोमेटिक नंबर्स आते जा रहे हैं। तो question मार्क की जगह हमारा क्या आ गया, 28 आ गया, यानी ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो नेक्स्ट question देखते हैं अपन। तो insert the missing number, missing number को यानी ये missing number है, हमें question मार्क दिया हुआ है, यहाँ पे इसको भरना है। तो अब यहाँ पे देखें pattern क्या चल रहा है। तो pattern को देखने के लिए हम देखें यहाँ पे pattern क्या चल रहा है। देखिए यहाँ पे बीच में मिडिल में 8 है, अगर हम 4 देखिए 11 में से 4 माइनस करते हैं तब भी 7 नहीं आ रहा, 4 प्लस 11 करते हैं तो क्या हो रहा, 15 हो रहा। अब 15 हो रहा, अगर 15 में से हम क्या माइनस करें कि 8 आ जाए, तो 15 में से अगर हम 7 माइनस करेंगे तो 8 आ जाएगा और 7 हमें यहाँ से मिल जाएगा, 5 प्लस 2 से मिल जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या pattern लगेगा, तो यहाँ पे हम pattern क्या लगाएंगे कि पहले तो हम क्या करेंगे, 4 और 11 को हम प्लस कर लेते हैं, तो 4 प्लस 11, ठीक है, 4 प्लस 11 और माइनस कर देते हैं हम इसमें से किस किस को, 5 और 2, यानी ऊपर और नीचे वाले नंबर को। तो 5 प्लस 2 को इसमें से हम माइनस कर देंगे तो क्या होगा, 11 प्लस 4 15 हो जाएगा और 15 minus seven so that is 8, मतलब ये तो हमारा करेक्ट हो गया। अब इसी pattern पे हम इसको देखते हैं क्या ये भी इसी pattern पे चल रहा है। तो यहाँ देखिए 20 और 10 को प्लस करेंगे तो 20 प्लस 10, सो 20 प्लस 10 लिखेंगे यहाँ पे और इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है हमें ऊपर और नीचे के नंबर को प्लस करके। तो यहाँ पे एट और सिक्स हैं ऊपर और नीचे के नंबर, तो एट और सिक्स को प्लस करेंगे और इस नंबर में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो ट्वेंटी प्लस टेन कितना हुआ, थर्टी, और थर्टी और माइनस एट प्लस सिक्स कितना हुआ, फोर्टीन। सो दैट इज थर्टी में से फोर्टीन माइनस करेंगे तो सिक्सटीन आएंगे और सिक्सटीन यहाँ पे है, बिल्कुल करेक्ट है, यानी हमारा ये गैस बिल्कुल सही जा रहा है, यही pattern इसमें लागू होगा। तो हम नेक्स्ट में क्या करेंगे, इसका आंसर कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, फिफ्टीन प्लस एट, फिफ्टीन और एट को हम प्लस करेंगे, मतलब इसको और इसको, और माइनस किसको करेंगे, ऊपर और नीचे वाली संख्या को, थ्री और सिक्स को। तो यहाँ पे थ्री प्लस सिक्स लिख लेते हैं, तो थ्री प्लस सिक्स। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, फिफ्टीन और एट कितना हुआ, ट्वेंटी थ्री, और माइनस क्या करेंगे, थ्री प्लस सिक्स यानी नाइन, तो नाइन माइनस करेंगे तो ट्वेंटी थ्री में से नाइन जाएगा तो क्या बचेगा, फोर्टीन। तो यहाँ पे आंसर कितना आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। तो फोर्टीन हमारा इसमें question मार्क की जगह हम क्या भरेंगे, यहाँ पे फोर्टीन आएगा। अब हम चेक कर लेते हैं कि फोर्टीन यहाँ पे किस ऑप्शन में आया, तो फोर्टीन ऑप्शन डी में आया, यानी ऑप्शन डी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ, और मुझे आशा है कि आपको मजा आ रहा होगा, तो पूरी क्लास में हमारे साथ बने रहिएगा। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, what will come in place of, ये question मार्क के इधर क्या आएगा। तो अब इसको, इसको हम समझने के लिए क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पे हम एक चीज देखें कि यहाँ पे क्या है, ये फोर है और यहाँ पे नाइन है। अब देखिए ये टू का स्क्वायर है, ये थ्री का स्क्वायर है, बट ये फोर का स्क्वायर नहीं है, मतलब ये pattern तो लग नहीं रहा है। तो अब हम क्या लगा सकते हैं इसमें, अगर हम देखें कि फोर को अगर हम यहाँ पे ऐसे कुछ लिख दें कि फोर को टू टाइम्स करके प्लस वन करें तो नाइन आ जाएगा, नाइन को टू टाइम्स वन और प्लस टू करेंगे, हाँ ठीक है। तो इसमें ये pattern लगाएंगे अपन, pattern क्या लगाएंगे इसमें कि देखिए अगर हम फोर को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो दैट इज एट, और एट में जब हम वन प्लस करते हैं तो रिजल्ट will be nine, correct. अब हम यहां देखें कि नाइन से ट्वेंटी कैसे बनाना है, तो नाइन से ट्वेंटी बना के देखते हैं। एटीन हुआ, यहाँ ट्वेंटी चाहिए, तो ट्वेंटी के लिए हमें क्या प्लस करना होगा, टू प्लस करना होगा, यानी यहाँ पे ये ट्वेंटी आ गया। अब हम देखते हैं कि यहाँ क्या यही pattern, यानी यहाँ वन प्लस किया, यहाँ टू, नेक्स्ट में अगर थ्री इसमें प्लस होता है इसके टू टाइम्स में, तो इसका मतलब ये pattern सही है। तो अब देखिए ट्वेंटी का टू टाइम्स कर लीजिए, तो ट्वेंटी का two times, so that is forty, और इसमें क्या करेंगे, यहाँ वन प्लस किया था, यहाँ टू प्लस किया था, तो यहाँ पे हमें थ्री प्लस करना होगा। तो ट्वेंटी इंटू टू फोर्टी और प्लस थ्री फोर्टी थ्री, यानी हम बिल्कुल सही दिशा में जा रहे हैं, ठीक है। अब इसी तरह हम इसको अगले वाले को भी चेक कर लेते हैं तो और कंफर्म हो जाएगा। फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री का हम डबल करेंगे तो फोर्टी थ्री मल्टीप्लाइड बाय टू, और प्लस में यहाँ पे देखिए वन था, यहाँ टू था, यहाँ थ्री था, तो यहाँ पे क्या आएगा, नेक्स्ट नंबर यानी फोर आएगा। So forty three multiplied by two, so that is eighty six, और eighty six plus four, so that is ninety, यानी हमारा गैस एकदम सही जा रहा है। तो अब हमें बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे क्या होगा, नाइन्टी का डबल होगा, यानी नाइन्टी मल्टीप्लाइड बाय टू, और प्लस इस pattern के आधार पे वन आया यहाँ प्लस में, यहाँ टू आया, यहाँ थ्री आया, यहाँ फोर आया, तो यहाँ पे क्या आएगा, नेक्स्ट नंबर यानी फाइव आएगा। तो नाइन्टी इंटू टू वन एट्टी।
और plus five, so that is one eighty five, यानी 185 हमारा यही आंसर यहाँ पे 185 होगा। यानी इस question मार्क की जगह हम यहाँ पे 185 यहाँ पे लिखेंगे और 185 हमारा ऑप्शन सी में है, यानी ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट question देखते हैं। ये भी बड़ा प्यारा question है। देखिए find the missing character of the following figure. अब देखिए इसमें थोड़ा सा आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए अब यहाँ पे ना तो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर, अगर मान लो इसको देखें यहाँ पे तो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, 9 का 3 होता है, पर 2 तो नहीं है, यहाँ 64 भी नहीं है, 65 भी नहीं है, और यहाँ पे 126 भी नहीं है, 217 भी नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ा सा अब, अ, स्क्वायर से हटके अगर अपन क्यूब पे जाते हैं तो क्यूब पे जाते हैं तो क्या होगा, देखिए यहाँ पे pattern किस तरह से होना चाहिए कि अगर हम यहाँ पे 1 का क्यूब करें, क्योंकि यहाँ पे देखिए 1 का क्यूब 1 होता है, उसमें प्लस 1 कर दें तो हम 2 पे पहुंच जाएंगे। और इसी तरह मैंने ये सोचा कि 2 का अगर हम क्यूब करते हैं तो 8 होता है और 8 में प्लस 1 करेंगे तो 9 होगा, यानी हम क्यूब वाले से सही दिशा में जा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, 2 का क्यूब प्लस 1 यानी 8 plus 1, so that is 9, correct. अब देखिए अब यहाँ का हमें भरना है तो यहाँ पे 1 आया, यहाँ 2 आया, तो यहाँ पे 3 होना चाहिए इस pattern में, 3 का क्यूब प्लस 1 और इज इक्वल टू, लेकिन इससे पहले हम इनको चेक कर लेते हैं कि pattern क्या यही होने वाला है, तो इसको चेक करते हैं जरा। यहाँ पे क्या आएगा नेक्स्ट, 4 का क्यूब, तो 4 का क्यूब क्या होता है, 4 4 द 16 और 16 4 द 64, और इसमें जब हम प्लस 1 करेंगे so that is equal to 65, यानी ये हमारा इसी pattern पे जा रहा है। और आगे चेक कर लेते हैं, चेक कंफर्म कर लेते हैं अपन। तो 5 का क्यूब अगर हम करेंगे और प्लस 1 जोड़ेंगे तो देखिए five five the twenty five, twenty five, five the one twenty five और one twenty five plus one that is one twenty six. So yes, इसमें 126 ही नेक्स्ट इसमें आ रहा है। और आगे ये वाला भी चेक कर लेते हैं तो हम 100% श्योर हो जाएंगे कि हमें यही pattern लगाना है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, 6 का क्यूब प्लस 1, अब 6 का क्यूब यानी सिक्स सिक्स द थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स सिक्स द होता है टू वन सिक्स, और टू वन सिक्स प्लस वन कितना हो जाएगा, that is 217। यानी हम इसी pattern पे जा रहे हैं, तो हम 100% श्योर हैं कि यहाँ पे 3 का cube plus one is equal to जो वैल्यू आएगी तो वही हमें भरना है। तो देखिए 3 का क्यूब कितना होता है, थ्री थ्री द नाइन, नाइन थ्री द ट्वेंटी सेवन, और उसमें हम प्लस वन कर दें सो दैट इज 28। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये हमारा 28 ही इसका आंसर होगा। ठीक है, इसका आंसर कितना होगा, 28 ही इसका आंसर होगा, मतलब इसकी जगह हम 28 लिख देंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हुआ। तो ये क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ताकि हम इस तरह की और भी वीडियोस reasoning की डाल सकें। ठीक है, तो मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि ये, अ, क्लास आपको अच्छी लगी होगी। तो please like, subscribe and share. Thank you, thank you very much.